Friends, welcome to home food recipes. आज हम बनाएँगे एकदम टेस्टी और चटपटी आलू की sukhi sabzi. इस सब्ज़ी को बनाकर आप मसाला पूरी, थेपला या भाखरी के साथ खा सकते हैं। खास करके मसाला पूरी के साथ तो ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी लगती है और मसाला पूरी की रेसिपी मैंने पहले ही चैनल पे बताई हुई है। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी मैं लिंक भी दे दूँगी। खाने में ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी और चटपटी लगती है और इसे बनाना भी बहुत आसान है। सिर्फ दस ही मिनट में बन के ये तैयार हो जाती है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले गैस पे एक कुकर के अंदर हम चार मीडियम साइज़ के आलू को इस तरह से दो हिस्सों में काट कर रख देंगे। ग्राम में ये 530 ग्राम जितने आलू है और एक बार मैंने आलू को अच्छे से धो लिया है। इस तरह दो हिस्सों में काट कर अगर हम इसे बॉईल करेंगे तो वो जल्दी बॉईल हो जाते हैं। अब इसके अंदर हम आलू डूबे उतना पानी ऐड करेंगे और इस पर ढक्कन ढक के तीन से चार सीटी स्लो टू मीडियम फ्लेम पे लगा देंगे और आलू को हम उबाल लेंगे। अब गैस पे एक पैन में हम वन थर्ड कप यानी कि अस्सी एम एल जितना तेल डालेंगे। तेल अच्छे से गर्म हो जाए तब इसमें हम एक चम्मच सरसों के दाने और एक चम्मच जीरा ऐड करेंगे। एक हम सूखी लाल मिर्च ऐड करेंगे। आधा चम्मच हींग डालेंगे। दस से बारह मीठे नीम के पत्ते डालेंगे। अब इसमें हम ऐड करेंगे दो बड़े चम्मच जितनी अदरक, लहसुन और हरी मिर्च की पेस्ट और धीमी आंच पे इसे हमें अच्छे से भून लेना है। ये पेस्ट आप इस सब्ज़ी को बनाते वक्त ज़रूर ऐड करें, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। जब ये पेस्ट अच्छे से भुन जाए तब इसमें हम आधा चम्मच हल्दी पाउडर और एक बड़े चम्मच जितना धनिया जीरा पाउडर डाल देंगे। एक बड़े चम्मच जितनी इसमें हम चीनी डाल देंगे और वन फोर्थ टीस्पून इसमें हम गरम मसाला डालेंगे। अब हम सारे मसालों को सिर्फ एक मिनट तक भुनेंगे। एक मिनट मसाले भुनने के बाद इसमें हम उबले हुए आलू डाल देंगे। आलू को उबाल कर मैंने ठंडा करके छिलके निकालने के बाद इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया था। तो अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आलू अच्छे से मिक्स हो जाए उसके बाद इसमें हम स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। आधे नींबू का रस डालना है हमें इसमें और थोड़े से हम बारीक कटे हुए हरे धनिया डाल देंगे, एक से दो चम्मच जितने। और अच्छे से मिक्स करके हम ढक्कन ढक के सिर्फ दो से तीन ही मिनट इस सब्ज़ी को पकाएंगे। इस सब्ज़ी को हमें ज़्यादा कुक नहीं करना है, बस दो से तीन ही मिनट इनफ है। तो अब हम ढक्कन ढक के इसे कुक होने देंगे। धीमी आंच पे तीन मिनट कुक करने के बाद हम ढक्कन खोल लेंगे और गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। एक बार इस सब्ज़ी को हम मिक्स कर लेंगे। यह हमारी आलू की sukhi sabzi यानी कि sukhi bhaji बनके तैयार है। इसे हम एक प्लेट में निकाल कर सर्व कर लेंगे। इस सब्ज़ी को आप मेथी के थेपला के साथ भी खा सकते हैं। मैं जब भी थेपला बनाती हूँ तो इस सब्ज़ी को ज़रूर बनाती हूँ। थेपला के साथ इस सब्ज़ी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है और ये सब्ज़ी सूखी होती है तो आप ट्रैवलिंग में भी अपने साथ ले जा सकते हैं। यहाँ पे मैंने तीन पर्सन के हिसाब से ये सब्ज़ी बनाई है।
फ्रेंड्स, अगर आपको आज की मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब बटन के बाजू में जो बेल आइकन है उसे भी दबाएँ ताकि आपको मेरे हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और अगर आपको मेरा यही वीडियो गुजराती में देखना हो तो उसकी भी मैंने लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.